हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आप सभी के अपने यूट्यूब चैनल पर। यूपी टेट परीक्षा 2022 के रिजल्ट पर आज अभी अभी यूपीबीबी ने काफ़ी बड़ी खुशखबरी जारी कर दी है। यूपी टेट परीक्षा 2022 के रिजल्ट का वेट कर रहे छात्रों के लिए सबसे महत्वपूर्ण अपडेट आ चुकी है। रिजल्ट का वेट खत्म होता हुआ और साथ ही साथ पंद्रह अंक तक की बढ़ाए गए हैं किन छात्रों के। बीस फरवरी यानी कि आज की सबसे बड़ी खबर होने वाली Uttar Pradesh teacher eligibility test 2022 का रिजल्ट का वेट कर रहे छात्रों के लिए काफ़ी बड़ी अपडेट होने वाली। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को, बताते हैं आपको पूरी खबर। आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के ठीक नीचे एक लाल कलर का सब्सक्राइब का बटन होता है, उसको प्रेस करके नोटिफिकेशन को ऑन कर ले ताकि आगे भी यूपी टेट परीक्षा से रिलेटेड अपडेट आप सभी तक सबसे पहले बिल्कुल सटीक पहुँचाया जा सके। और दोस्तों ये आपका अपना टेलीग्राम चैनल है, आज ही आप लोग जाइए टेलीग्राम पर सर्च करिए Sarkari Job With Abhay, आपको ये टेलीग्राम चैनल आसानी से मिल जाएगा। अगर आप भी चाहते हैं कि आप लोगों की आगे आने वाली सरकारी नौकरियों की तैयारी फ्री में हो तो आप लोग हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं। Sarkari Job With Abhay पर अभी तक की चार चौदह हज़ार से ज़्यादा छात्र ज्वाइन हो चुके हैं। टीजीटी पीजीटी की हमने भर्ती की तैयारी स्टार्ट करवा दी है, सुपर टेट एग्जाम की हमने तैयारी स्टार्ट करवा दी है और साथ ही साथ यूपी में जो असिस्टेंट टीचर की वैकेंसी आने वाली इनकी भी तैयारी हमने स्टार्ट करवा दी है। प्रीवियस ईयर के जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो बार बार रिपीट हुए इन सभी एग्जामों में सभी हमने यहाँ पे पढ़वा दिए हैं। इन सभी के नोटिफिकेशन आपको मार्च दो हज़ार बाईस में देखने को मिलेंगे। अगर आप भी तैयारी कर रहे हैं इन सभी एग्जामों की, क्योंकि आपका अगर यूपी टेट एग्जाम क्लियर हो गया है तो आप लोग इन सभी एग्जामों की तैयारी स्टार्ट कर दें। जी हाँ साथियों, आज काफ़ी बड़ी खबर यहाँ पे यूपी टेट के छात्रों के लिए जारी हो चुकी है। आप सभी को बता दें क्या यूपी टेट के छात्रों को करना पड़ेगा और इंतजार। आपको बता दें आज Uttar Pradesh basic education board ने यानी कि यूपीबीबी ने काफ़ी बड़ी अपडेट जारी कर दी है। यूपी टेट दो हज़ार इक्कीस यूपी टेट परीक्षा 2021 का रिजल्ट फिर से अटक सकता है। आपको बता दें चलते हुए चुनाव के कारण आप सभी की रिजल्ट पर पाबंदी लगाई जा सकती है। यूपीटीटी 2021 परीक्षा का परिणाम विभाग 25 फरवरी 2022 को घोषित करने की तैयारी में है। विभाग ने आदर्श आचार संहिता लागू होने के कारण शासन से परीक्षा परिणाम के ऐलान की अनुमति मांगी है, क्योंकि आप सभी को बता दें यूपी टेट परीक्षा 2021-22 का जो रिजल्ट है ये तैयार हो चुका है। अब यहाँ पे शासन से अनुमति मिलते ही यहाँ पे रिजल्ट आप लोगों का ऑफिशियली ऑनलाइन तैयार करके यहाँ पे पब्लिश कर दिया जाएगा। अब यहाँ पे पब्लिश नहीं किया जाएगा उसी कंडीशन में जब शासन से परमिशन नहीं मिलती है। तो आपको बता दें काफ़ी बड़ी अपडेट आ रही है हमारे यूपी टेट के छात्रों के लिए। आप सभी के लिए काफ़ी बड़ी अपडेट आ चुकी है। आप सभी को बता दें यहाँ पे करीबन पंद्रह अंक तक की आप सभी के बढ़ाए जाएंगे। लेवल एक और लेवल टू के हमारे जितने भी छात्र हैं सभी छात्रों के अंक बढ़ेंगे, क्योंकि लेवल एक में भी पचास क्वेश्चन से ज़्यादा क्वेश्चनों पर जो ऑब्जेक्शन हुआ था, लेवल टू में भी काफ़ी सारे ऑब्जेक्शन शासन जो यूपी टेट का एग्ज़ाम हुआ इस बार आप लोगों के हुए ऑब्जेक्शन काफ़ी ज़्यादा हुए हैं। और आप लोगों को बता दें तेईस फरवरी 2022 तक की आप सभी के जो कमेटी बैठी है ऑब्जेक्शन को आप लोगों के निस्तारण के लिए यहाँ पे आप लोगों की तीन हज़ार आपत्तियाँ यहाँ पे यूपी टेट के प्रश्नों पर मिली हैं। ठीक है, लेवल एक और लेवल टू के अगर दोनों प्रश्नों की बात करें तो प्राथमिक परीक्षा में 54 प्रश्नों पर आपत्तियां मिली थी, जबकि जो आप लोगों का लेवल टू के चवालीस प्रश्नों पर आपत्तियां मिली। कुल मिला के पंद्रह मार्क्स तक की बढ़ने की उम्मीद बताई जा रही है। इस प्रकार से इस बार आप लोगों का जो कट ऑफ है यूपी टेट परीक्षा का वो भी कम होगा और यहाँ पे यूपी टेट परीक्षा के रिजल्ट पर काफ़ी बड़ा संकट आ चुका है। आज यहाँ पे विभाग ने जो है सरकार से मुहर अगर लग गई तो आप लोगों का रिजल्ट अब 25 फरवरी को जारी होगा, नहीं तो फिर आप लोगों का रिजल्ट 10 मार्च के बाद तक ही जारी किया जाएगा।